Hello friends, welcome back on my YouTube channel. तो दोस्तों, ये इस ड्रामा की एक्सप्लेनेशन का पार्ट नंबर थर्टीन है। अगर अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो गाइस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक भी क्या कीजिए। तो लास्ट एपिसोड में हमने देखा था जब योंगशम की आंख हॉस्पिटल में खुलती है तब वो जीसीयू का नाम पुकार रही थी, मगर सामने उसके सोयुन बैठा था जिसे देख करके वो हैरान थी। सोयुन उससे कहता है शुक्रिया जिंदा रहने के लिए, और उसके बाद वो उसे किस कर देता है। ये जीसीयू ने देख लिया था और देख करके वो बहुत हैरान था। योंगशम भी जीसीयू को देख करके परेशान होती है। जीसीयू वहाँ से बाहर आ जाता है और उसे रियलाइज हुआ था कि उसे बहुत बुरा लग रहा है। अब आगे योंगशम को सिटी हॉस्पिटल ले जाया जा रहा था। उसे बॉम्बर ग्रैंडपा की चिंता थी तो सोरन कहती है तुम चिंता मत करो। अब साथ चलने के लिए सोयुन रेडी हो रहा था, मगर उससे पहले ही जीसीयू अंदर बैठ जाता है और उसके मुंह पे गेट लॉक कर देता है। जीसीयू योंगशम के चेहरे से उसके बाल हटा रहा था। योंगशम की आंख खुल जाती है। तब वो उससे कहता है हम लोग सिटी हॉस्पिटल जा रहे हैं तो बस थोड़ा सा और बर्दाश्त करो। मगर स्पीड ब्रेकर पे गाड़ी डिसबैलेंस होने की वजह से योंगशम को काफ़ी बड़ा झटका लगता है और उसके बाद उसकी तबीयत बिगड़ने लगती है। जी से चिल्ला करके कहता है ड्राइवर से क्या तुम्हें चलाना नहीं आता है। अब योंगशम की तबीयत बिगड़ने लगी थी, उसे सांस लेने में दिक्कत हो रही थी। जीसी योंगशम को संभालता है, उससे कहता है नॉर्मली सांस लेने की कोशिश करो। योंगशम से नहीं हो पा रहा था। जीसी उसे डांट के कहता है ओ आंटी, क्या तुम बच्चों की तरह सांस भी नहीं ले सकती हो? ये तो तीन साल का बच्चा भी जानता है कि सांस कैसे लेते हैं। सब कुछ भूल जाओ बॉम की माँ, ढंग से सांस लो। दूसरी तरफ सोयुन वो योंगशम के घर चला गया था। बॉम को देख करके उसे गिल्टी महसूस हो रहा था। इधर आंटी जी को पता चलता है कि सोयुन ने रात को योंगशम को ब्लड दिया था। अब वो कहती है मेरा सोयुन यहाँ कैसे आ सकता है, वो तो इस समय सियोल में है। मगर तभी सोयुन बॉम और दादाजी को घर ले आता है। मिस्टर ली तो आते ही कहते हैं नमस्ते बुद्धा। उसके बाद आंटी जी कहती हैं तुम लग तो मेरे सोयुन की तरह रहे हो, क्या तुम वही हो? तो मिस्टर ली कहते हैं सोयुन योंगशम का दोस्त है, नमस्ते बुद्धा। सोयुन दादाजी से कहते हैं आप वहीं बैठिए, और वो बॉम को अंदर सुलाने के लिए चला जाता है। दादाजी कहते हैं नमस्ते बुद्धा, चोकोपाई खाओगी? आंटी गुस्से में कहती हैं पिताजी, और उसके बाद अंदर चल जाती हैं। सोयुन को डांट लगाने लगती हैं कि तुझे सियोल में होना चाहिए, तू इस पागल आदमी और बॉम्ब को उठा के यहाँ क्यों ले आया है? क्या तू मुझे मरा हुआ देखना चाहता है? क्यों आखिर तू एड्स वाली बच्ची को यहाँ उठा करके लेके आया? सोयुन अपनी मॉम को खींच के अलग लेके जाता है और फिर वो उनसे कहता है वो एड्स वाली बच्ची नहीं है, वो आपकी ग्रैंड डॉटर है और मेरी डॉटर है, और ये वाली बात आप भी बहुत अच्छे से जानती हैं कि बॉम मेरी बेटी है। ह्योंगशम सिटी हॉस्पिटल में ऑपरेशन के लिए गई है और मैं भी वहाँ जा रहा हूँ, तब तक आप बॉम और दादाजी का ध्यान रखेंगी। जी कहते हैं मैं उस एड्स वाली बच्ची को क्यों नहीं लाऊंगी धुलाऊंगी। तब सोयुन कहता है वो आपकी ग्रैंड डॉटर है और मेरी बेटी, और हम एक फैमिली हैं। मगर आंटी जी चिल्ला के कहती हैं कि नहीं वो मेरी कुछ नहीं लगती है, मैं अभी सोरन को बुला करके इन दोनों को यहाँ से भेजती हूँ। खैर सोयुन यहाँ से ही चला गया था। वहीं योंगशम को सर्जरी के लिए ले जाया जा रहा था। चीसियो कहता है मैं तुम्हारे साथ अंदर आऊँ। योंगशम मना करती है। चीसियो कहता है घबराओ मत, छोटी सी सर्जरी है, तुम मरने वाली नहीं हो। योंगशम अंदर चल जाती है और जीसीओ टेंशन में बाहर वहीं बैठ जाता है। तो दूसरी तरफ सोयुन के घर पे आंटी जी बड़ी परेशान थी क्योंकि सोरन कहीं काम में बिजी थी और ये दादाजी बार बार उन्हें बुद्धा बुलाए जा रहे थे। तो वो भी बौखला के उल्टे सीधे मंत्र पढ़ने लगती हैं और कहती हैं अब खुश हो तुम। और उसके बाद वो अंदर जाते हैं रूम में और बॉम को देख करके कहती हैं अभी तक सोई पड़ी है, हमारी फैमिली में इतने आलसी नहीं होते हैं, तभी तो कहती हूँ ये हमारी फैमिली की नहीं है।
आगे वो इन्हीं को कॉल करती हैं और उससे पूछती हैं कि तुम्हारे और सोयन के बीच में कुछ हुआ है, कहीं तुमने उसे ये तो नहीं बता दिया कि तुम प्रेग्नेंट नहीं हो। यूनी कहती है हाँ मैंने बता दिया है, मैंने उससे बॉम और बॉम की माँ के पास जाने के लिए कहा है। आंटी जी कहती हैं आखिर तुमने ये क्यों कर दिया, तुम तो उससे बहुत प्यार करती हो, क्या तुम उसके बिना रह लोगी? तब यूनी कहती है कि हाँ मुझे लगता है मैं रह लूंगी, जब वो मेरे साथ था तब भी उसके दिल में कोई और था, इसीलिए मैंने उसे उनके पास भेजा है। मैं चाहती हूँ कि बॉम और बॉम की माँ खुश रहें, आपको भी सोयुन का सपोर्ट करना चाहिए। हाँ बेचारी आंटी जी तो बड़ी परेशान हो गई थी। वो फोन रख देती हैं और कहती हैं अब किस किस को संभालूं। खैर अब वो बॉम की तरफ देख के कहती हैं देखो तो सही, बेघर लड़की की तरह बस सोए जा रही है जैसे जन्मों से ना सोई हो। फिर वो उसके हाथ पांव देख के कहती हैं इतनी गंदी हो रही है कि कोई कौवा देख के कहेगा मेरी बिछड़ी हुई बहन मिल गई, पता ना इसकी माँ इसे कहाँ छोड़ के चली गई है। खैर गंदा होने की वजह से वो बॉम्ब का येलो कोट उतारने लगती हैं। तो वहीं सोयन भी सिटी हॉस्पिटल पहुंच गया था। वो जाकर के जीसीओ के बराबर में ही बैठ जाता है और फिर वहां बैठ के बोलने लगता है कि मैं गलत रास्ते पे चला गया था, फैमिली और प्यार से ज़्यादा इंपॉर्टेंस मैंने किसी और चीज़ को दे दी थी। अगर कितने भी साल हो जाए मैं दोबारा सही रास्ते पे चलना चाहता हूँ, अगर लेट ना हुआ हो तो। जीसीओ कहता है मगर अब तुम लेट हो, तुम बहुत लेट आए हो। टीम लीडर चोई सोयुन। जीसीओ भी साफ कहता है तुम्हारे आने से पहले मैं आ चुका हूँ, मैं शायद हट भी जाता चला भी जाता, मगर अब मैं बहुत आगे बढ़ चुका हूँ। खैर तभी डॉक्टर आके बताते हैं कि ऑपरेशन सक्सेसफुल रहा है। ये लोग खुश होते हैं और तब जीसीओ सोयन से कहता है तुमने पूछा था कि बॉम और बॉम की माँ मेरी क्या लगती हैं, तो वो मेरे लिए एक मिरेकल है। मेरी ज़िंदगी जो कि एक कीचड़ से कम नहीं थी, उसमें वो एक प्रेजेंट की तरह आए, वो मेरी ज़िंदगी का मिरेकल है। अब वो ये कह के अंदर चला जाता है और सोयन अंदर जा नहीं सकता था। जीसीओ योंगशिम के पास जाता है और उससे कहता है तुमने बहुत अच्छा किया, अब जल्दी से ठीक हो जाओ ताकि हम घर जा पाएं। वहाँ बॉम और दादाजी हमारा इंतजार कर रहे हैं। वो योंगशिम का हाथ पकड़ लेता है तो सोयन तो वहीं बाहर बैठा हुआ था। इधर जब बॉम की आंख खुलती है तो वो देखती है कि मैं कहाँ हूँ और मेरा मैजिक कोट कहाँ गया है। अब वो बाहर निकल के देखती है तो उसे मिस्टर ली दिखते हैं। वो मिस्टर ली के पास जाती है। अब वो उन्हें छूने से भी डर रही थी, इसीलिए वो उन्हें डंडे से लाके कहती है मिस्टर ली सुनिए, हम लोग यहाँ योंगजू ओपा के घर में क्या कर रहे हैं? मिस्टर ली कहते हैं मुझे नहीं पता, चोकोपाई खाओगी? अब बॉम तो बड़ी परेशान थी, वो बार बार अपने मैजिक कोट के बारे में पूछे जा रही थी और तभी वहाँ पे आंटी जी आ जाती हैं। वो बॉम से कहती हैं क्यों उठ गई, कुंभकर्ण का रिकॉर्ड तोड़ने ही वाली थी। तब बॉम कहती है दादी माँ क्या आपने मेरा मैजिक कोट देखा है, वो येलो कलर का था। तब आंटी जी कहती हैं वो अच्छा, वो बदबूदार कोट, उसे तो मैंने बाकी सामान के साथ जला दिया। बॉम परेशान हो जाती है क्योंकि वो उसका मैजिक कोट था। तब आंटी जी कहती हैं कैसा मैजिक, सस्ता सा प्लास्टिक का कोट था, ऊपर से बांस भी मारा था, चलो नहाने के लिए रेडी हो जाओ। तब बॉम कहती है नहीं दूर रहिए मुझसे। तब आंटी जी कहती हैं क्यों, तू सोने की बनी है जो मैं छू लूंगी तो तू खराब हो जाएगी। बॉम कहती है नहीं दादी माँ, आपको मुझसे एड्स हो जाएगा, मेरे पास अब मेरा मैजिक कोट नहीं है। अब बच्ची को इतना डरा हुआ देख करके आंटी जी को भी बुरा लगता है और फिर वो बाथरूम में जा करके डॉक्टर ओ के दिए हुए एड्स अवेयरनेस के पर्चे पढ़ने लगती हैं। तो उधर बॉम मिस्टर ली से कह रही थी उठ भी जाइए, हमें घर पे जाना है, मगर मिस्टर ली तो मस्त सो रहे थे।
वहीं योंगशिम को होश आ जाता है। वो देखती है कि जीसीओ ने उसका हाथ पकड़ा हुआ है। तब जीसीओ भी योंगशिम को उठ के चेक करता है और उसके बाद उसे कहता है, कुछ अजीब है, तुम्हारी हार्ट बीट इतनी ज़्यादा क्यों बढ़ी हुई है? कहीं ये इसलिए तो नहीं कि मैंने तुम्हारा हाथ पकड़ा है? वैसे ही तुमने कहा था तुम एक बेजान चीज़ हो, तो ये तो तुम्हारे साथ मुमकिन नहीं है। जरा मेरी हार्ट बीट को चेक करो, ये तुमसे दस गुना ज़्यादा बड़ी हुई है। मैं भी तुम्हारी तरह पत्थर था, तो अब ये कैसे मुमकिन है? योंगशिम तो कुछ बोल नहीं रही थी। जी सीओ वो उससे कहता है, सुनो आंटी, मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि तुम पत्थर हो या कोई बेजान सी चीज़, मगर अब से क्या मैं ली योंगशम का मैन बन सकता हूँ? तो वहीं सोयुन को बॉम्ब का कॉल आता है। वो कहती है, guardian angel number two, uncle Soyun. Soyun कहते हैं, हाँ क्या हुआ बॉम्ब? वो कहती है, मेरा मैजिक कोट वो योंगजू ओपा की दादी ने उसे कचरा समझ के जला दिया, अब मैं क्या करूँगी, मुझे डर है किसी और को मुझसे एड्स हो गया तो। तब सोयुन उससे कहता है, तुम घबराओ मत, मैं अभी तुम्हारे पास वो मैजिक कोट लेकर के आता हूँ। तो वहीं अंदर योंगशुम रो रही थी। तब जीसू उससे कहता है, ऐसे मत रो वरना लोग समझेंगे मैंने तुम्हें मारा है। तब योंगशुम उससे कहती है, मत करो ये, मैं तुम्हारे लायक नहीं हूँ, दुनिया में मुझसे बहुत ही ज़्यादा काबिल और खूबसूरत लड़कियाँ मौजूद हैं। योंगशुम बार बार मना किए जा रही थी। तब जीसीओ जवाब में उसे सीधे किस कर लेता है। वहीं दूसरी तरफ सोयुन वो गांव वापस लौट रहा था, तो इधर बॉम्ब वो अभी भी दादी माँ से दूर भागे जा रही थी। आंटी जी कहती हैं, चुपचाप चलो नहाने के लिए वरना कौवे आ करके तुम्हें ले जाएंगे। कहती है, मैं खुद नहा लूंगी। तो आंटी जी कहती हैं, तुम्हारी माँ भी यहाँ पे नहीं है, कैसे खुद नहा लोगी? तो बॉम्ब कहती है, मेरे पास मेरा मैजिक कोट नहीं है, अगर आपको मुझसे एड्स हो गया तो। तब आंटी जी कहती हैं, डॉक्टरों ने जो पर्चे बांटे थे क्या तुमने वो नहीं पढ़े हैं? एड्स ऐसे ही नहीं फैलता है, क्या तुम्हारी माँ ने तुम्हें कुछ नहीं सिखाया है? बॉम्ब कहती है, मॉम ने तो कहा था, सोयुन अंकल ने भी कहा था और गार्डियन एंजल नंबर वन ने भी कहा था, मगर मुझे अभी भी यकीन नहीं है। अब आंटी जी कहती हैं, मेरा सोयुन तो इतना समझदार है, जब सब बड़े कह रहे हैं तो तुम्हें यकीन क्यों नहीं है? बॉम पूछती है, दादी माँ क्या ये सच में ऐसे नहीं फैलेगा? तो अब आगे बॉम नहाने के लिए रेडी हो जाती है और वो कहती है, वाह ये तो सच में फिल्मों जैसा लग रहा है। तभी आंटी जी भी अंदर आ जाती हैं बॉम के साथ बात लेने के लिए। बॉम कहती है, ये तो सच में फिल्मों जैसा है, बहुत ज्यादा कूल दादी माँ, आप तो फिल्मों वाली हीरोइन लग रही हैं। तब आंटी जी कहती हैं, वो तो मैं हूँ ही, चलो अब नहाने के लिए। तब बॉम कहती है, क्या आप मेरे साथ नहाएंगी? तब आंटी जी कहती हैं, क्यों तुम्हें डर लग रहा है कि पानी बाहर निकल आएगा? ऐसा कुछ नहीं होगा, या फिर तुम्हें फिर से उसी एड्स का डर लगने लगा है? तुम इतनी जिद्दी क्यों हो? जो बड़े कहते हैं उनकी बात क्यों नहीं मानती हो? बॉम कहती है, ठीक है फिर मैं साथ में नहाने के लिए रेडी हूँ। अब बॉम यहाँ पे उसकी दादी की तारीफ करने लगती है कि अब गाँव में कोई भी कहेगा कि मैं आपकी तरह दिखती हूँ तो मुझे बुरा नहीं लगेगा, क्योंकि आप तो सच में बहुत अच्छी हैं। आज तो उसकी दादी का दिल भी पिघल ही जाता है। वो भी रोते हुए उसे गले लगा लेती हैं कि कुछ भी हो जाए मैं तुम्हें ठीक करके रहूंगी, भले ही तुम्हारे बदले मुझे क्यों ना ये बीमारी लेनी पड़े। वो बॉम से माफी भी मांगने लगती हैं और बॉम भी उन्हें गले लग के काफी रोती है। तो वहीं सोयुन ने भी बाहर से ये सारी बातें सुन ली थी और वो भी बहुत ज्यादा रोने लगता है। तो वहीं दूसरी तरफ हॉस्पिटल में योंगशम को ना देखने पे जीसीओ घबरा जाता है, मगर उसे पता चलता है कि योंगशम वो अपने बाल धो रही है। वो गुस्से में अंदर जाके कहता है कि तुम नर्स हो, तुम्हें ये नहीं पता कि इसकी सर्जरी हुई है। तो वो नर्स कहती है कि मुझे डॉक्टर ने परमिशन दे दी है, इसमें भीगने की वजह से इनके बाल खराब हो गए थे।
योंगशम जीसीओ से कहती है, तुम जाओ, कोई दिक्कत नहीं है। मगर जीसीओ वो नर्स को इशारा करता है कि वो बाहर चली जाए और अब वो नर्स की जगह बाल धोने लगता है। अब योंगशम तो जीसीओ को नर्स समझ के उससे थैंक यू कहने लगती है और जीसीओ मुस्कुरा रहा था। तो अब कुछ दिन बाद जब योंगशम रिकवर हो जाती है तब ये लोग आइलैंड वापस लौट रहे थे। अब जीसीओ रास्ते में योंगशम से बहुत सारे सवाल पूछने लगता है, क्या तुमने अच्छे से खाया, क्या तुम अच्छे से सोई? योंगशम हर सवाल का एक ही जवाब दे रही थी, वो भी हाँ में। तब जीसीओ कहता है, क्या तुम्हें मुझसे नहीं पूछना कुछ भी कि मैं कहाँ सोया था, मैंने क्या खाया? अब योंगशम कुछ पूछती नहीं है तो जीसीओ उदास हो जाता है। तब योंगशम उसे बताने लगती है कि जो तुम खाना लेकर के आए थे उससे बेस्ट खाना मैंने आज तक नहीं खाया। तब जीसीओ कहता है, फिर तो शॉप से मैं पूरा खाना भी यहाँ ला सकता हूँ। योंगशम भी मुस्कुरा देती है। खैर तभी उसकी नज़र बॉम्ब पे पड़ती है जो कि उसके मॉम के स्वागत में बाहर खड़ी हुई थी। योंगशम जाकर के काफ़ी दिनों बाद बॉम्ब से मिलती है। बॉम्ब उससे कहती है, मम्मा अब आप ठीक तो हो? योंगशम हाँ कहती है। जीसीओ भी इन दोनों को ऐसे साथ में देख करके खुश था, मगर तभी उसकी नज़र सोयुन के ऊपर पड़ती है। सोयुन योंगशम से पूछता है, क्या तुम ठीक हो? योंगशम कहती है, हाँ मैंने सुना मेरे पीछे बॉम्ब और ग्रैंडपा तुम्हारे यहाँ रुके थे, तो उसके लिए शुक्रिया। तब बॉम कहती है, मॉम ये ड्रेस मुझे योंगजू ओपा की दादी ने दिलाई है और उन्होंने मुझसे कहा है कि वो कुछ भी करेंगी मेरे एड्स को ठीक करने के लिए। अब बॉम जैसे ही जीसीओ को देखती है वो उसके पास चली जाती है कि अंकल मैंने आपको बहुत ज़्यादा मिस किया। लोग ऐसे मिल रहे थे जैसे असली बाप बेटी हैं। और तब सोयन कहता है, मुझे चलना चाहिए, तुम रेस्ट करो, मैं दोबारा लौट के आऊँगा। वो चला जाता है वहाँ से। और तब जीसीओ कहता है, चलो हम अंदर चलते हैं। तो अब अंदर जाने के बाद बॉम योंगशम से कह रही थी, मम्मा अगर मैं आपको किस भी करूंगी तब भी आपको एड्स नहीं होगा, ये मैं आपको छू भी सकती हूँ। योंगशम कहती है, मैं तो तुम्हें कब से सिखा रही थी, अब तुम्हें किसने सिखाया? तब बॉम कहती है, मुझे योंगजूपा की दादी ने सिखाया। इन दोनों की हंसी की आवाज़ बाहर तक पहुंच रही थी और जीसीओ ये सुन के काफ़ी ज़्यादा खुश था। और तभी वो वहाँ पड़े बॉम और योंगशम के शूज़ के साथ अपने भी शूज़ रख देता है। दूसरी तरफ सोयन वो अपना गुस्सा बास्केटबॉल के ऊपर उतार रहा था। जब वो थक के लेटता है तब उसे एक कॉल आता है। खैर इसी के साथ ये वाले पार्ट की एक्सप्लेनेशन यहीं पे कंप्लीट होती है। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thanks for watching, मिलते हैं बहुत जल्द।